राजिस्थान रॉल्स और लखनो सुपर जैयंस के बीच में रवी बार को हुआ IPL मुकाबला विकेट कीपरों के नाम रहा राजिस्थान की ओर से संजू सैंपसन खेल रहे थे और लखनो सुपर जैयंस की तरफ से केल राहूल और निकोलस पूरण खेल रहे थे संजी जितकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया और उन्होंने total 193 रन बनाए यह मकादला जैपॉर के मान सिंग स्टीडियम में हो रादा संजु सैमसन ने पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया लेकिन टीम को वो अच्छी शुरुआत नहीं मिली सी जैसवाल और जौस बैटल की आरंभिक जोड़ी नी जो है टीम को अच्छी सुरुवात नहीं दिलाई और दूसरे ही ओवर मेट जौस बोटलर लॉट गए इंगलेंड के विरूट टेस्रीज में अच्छा खेलने वाले सासो से ज़्यादा रन बनाने वाले जैसे सी जैसवाल कुछ आगाशाख रोट लगाए लेकिन वो बड़ा स्कोर नहीं बना सके इसके बास संजु सैमसन और रियान पराग आया और उन्होंने टीम को संभाला और अच्छी सुर्वात दी उन्हों ही बैट्समैन ने तीसरे विकेट के लिए 93 रन की साजिधारी किया और टीम को बड़ा स्कोर की तरब बढ़ाया संजु सैमसन 2020 से हर सीजन में पहले मुकाबले में 50 से ज़्यादा रन बनाते हैं और उन्होंने पांस सेशन में 4 अज़सतक और एक सतक जड़ा है दूसरी टीम यानि कि लखनो सूपर जायन लक्ष का पीछा करनी उतरी और उनके 11 रन पे 3 विकेट गीर गए जिसमें क्विंटन डिकॉक देवदद और आयूस वापस लोट चुके थे पिर केल राहूल आये और उन्होंने इंपैक्ट प्लेयर दीपक हुड़ा के साथ 4 विकेट के लिए 49 रन जोड के टीम को कुछ नभाला लेकिन हुड़ा भी चहल की गेंद पर बड़ा शट लगाने की चकर में आउट हो गए और इसके बाद केल राहूल और निकोलस पूरें की जोड़ी ने कमाल की बल्ले बाजी की और उन्होंने टीम को लक्ष के करीब पहुचा दिया दोनों ने चौथे विकेट के लिए 85 रन जोड़ी जब तक दोनों बल्ले बाजी कर रहे थे तो लग रहा था कि साइद लक्ष अधिस्तान रॉयल ने लखनो सुपरजियान को